नमस्कार ट्रेडर्स, आप सभी का स्वागत है Vivek Mishra Trading में। आज हम लोग जिस शेयर के ऊपर बात करने वाले हैं वो Yes Bank का शेयर है। देखिए, सौ के पार जाने वाली खबर आई है इसके ऊपर निकल के, तो आपको क्या करना चाहिए, बाई कर लेना चाहिए या नहीं करना चाहिए, उस सभी पे हम लोग चर्चा करेंगे। जो चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। क्योंकि मैं देखिए इस टाइप के शेयरों की जो खबरें होती हैं, देखिए मेरे जो मेन मकसद है आप लोगों को बेस्ट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना है, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें क्योंकि डेली वीडियो इस पर पब्लिश होती रहती है। तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों जो तो देखिए दोस्तों मैंने Yes Bank पे पहले ही इस पे बता रखा है शेयर के बारे में, जब बारह रुपये नब्बे पैसे पे चल रहा था। तो इस जिन लोगों को शेयर बैंक Yes Bank के बारे में जानना है कि कैसा बैंक है, क्या सर्विसेज प्रोवाइड करता है, तो वो आप लोग इस वाली वीडियो से देख सकते हैं। मैंने आई बटन पे इसका लिंक मेंशन कर रखा है। अब आइए जो करंट प्राइस पे चल रहा है उन सभी चीज़ों पे बात कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, जो अभी करंट प्राइस चल रहा है पंद्रह रुपये चालीस पैसे चल रहा है। अपर सर्किट लगाया था आज शेयर ने, बहुत बढ़िया चला है। अपकमिंग अर्निंग के रिजल्ट जो अब आएंगे वो मार्च ट्वेल्व को आएंगे। ईपीएस देखिए माइनस में बहुत बेकार चल रहा है इसका 80.95। market कैपिटल जो है इसकी 367.054 बिलियन रुपीज़ है। डिविडेंड की ये कंपनी प्रोवाइड नहीं करती। तो क्या सही है Yes Bank में इन्वेस्टमेंट करना, Yes Bank अच्छा है कि नहीं है, वो सब हम लोग जानेंगे। तो देखिए फाइनेंशियल कंडीशन जैसे मैं आपको बता देता हूँ इसकी कैसी कैसी चल रही है अभी। तो market कैपिटलाइजेशन जैसा कि मैंने आपको बताया 367 बिलियन के करीब है। नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ इन्होंने फाइव कर रखा है, शो नहीं कर रहे हैं जब से इनके में घटना घटित हुई थी। एवरेज वॉल्यूम 10 डेज का देखिए हाईएस्ट है इसका 302 मिलियन। आपको शायद ही किसी और शेयर में इतना बड़ा नंबर मिले आपको देखने के लिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा चर्चा में रहता है। नंबर ऑफ शेयर होल्डर भी इसके बहुत ज़्यादा लोग हैं, छः लाख से सात लाख से भी ज़्यादा लोग हैं, seven lakh sixty eight thousand के करीब है नंबर ऑफ शेयर होल्डर। इसका देखिए जो 52 वीक हाई है वो एट्टी सेवन रुपीज़ थर्टी पैसे है। क्यों जाएगा ये सौ रुपये के ऊपर, ये अभी हम लोग जानेंगे थोड़ा सा ही आगे। देखिए इसका जो 52 वीक लो है वो पाँच रुपये पैंसठ पैसे है। तो 52 वीक लो, अब देखिए जिन लोगों ने उन टाइमों पे बाई कर लिया है कि कभी ना कभी तो प्रॉफिट देगा, वो वाला हिसाब है ये शेयर में। इसमें ऐसा है कि अगर आप टेन थाउजेंड अभी इन्वेस्ट कर देते हैं तो आपको कभी ना कभी ये प्रॉफिट देने वाला शेयर है। जैसे कि अभी इसकी जो न्यूज़ निकल के आई है, जो खबरें निकल के आई है, वैसे टेन थाउजेंड भी बेकार नहीं है, हर मनी एक कीमती है। तो सही इन्वेस्टमेंट क्या इसमें लगा देना एकदम परफेक्ट है या गलत है, मेरी राय के हिसाब से तो दोस्तों देखिए सही है टेन थाउजेंड, क्योंकि अगर फ्यूचर में जैसे कि अभी टू टू, टू थाउजेंड थर्टीन का जो अभी न्यूज़ निकल गया है, अभी मैं आपको बताता हूँ कि 2023 तक का जो इन्होंने प्लान बताया है, मेगा प्लान कह लीजिए उसको, बहुत ही शानदार बताया है। आइए इसकी बैलेंस शीट देख लीजिए। इसका जैसे टोटल इक्विटी रेशियो जो है 1.7251 है, तो इसके हिसाब से इतना भी डाउनवर्ड नहीं, रिकवरी इनका बहुत रिड्यूस किया है अपना डेप्ट, तो ये अच्छी बात है। टोटल एसेट देखिए 2498 बिलियन के करीब है। देखिए जो Yes Bank पे न्यूज़ निकल के आ रही है, Yes Bank ने बताया है कि उन्होंने अपना जो एम रखा है वो सब कुछ इंक्रीज करने वाले हैं। जैसे इन्होंने बताया है अपना एम इंक्रीज करेंगे रिटेल शेयर पे, जैसे लोन प्रोवाइड करते हैं वो अराउंड 6% जो है उसको इंक्रीज करेंगे बुक में। तो ये बहुत अच्छी बात निकल के आ जाती है बैंक के लिए और आप सभी इन्वेस्टर के लिए जो इसमें पैसे अपना लगाना चाहते हैं। और भी कहा है कि अपना जो एम है वो डबल कर देंगे ताकि retail banking जैसे बिजनेस होते हैं वो करंट लेवल जो है उससे अभी देखिए 2023 तक उसको डबल कर देंगे जो अभी करंट रेट चल रहा है। तो इस हिसाब से अगर बिजनेस बैंकिंग ये लोग इंक्रीज कर देंगे तो आपको पता है कि जब बैंक को काफ़ी ज़्यादा इनकम, मतलब इनकम का स्रोत जो है वो बहुत बढ़िया इंक्रीज हो जाएगा। तो इसकी वजह से जाहिर सी बात है शेयर Yes Bank जो है रिकवर कर लेगा सब कुछ। तो ओवरऑल रिकंस्ट्रक्शन का इन्होंने ये भी बताया कि जो रिक्वेस्ट है उसका जो प्लान है वो 2 बिलियन के अंदर ही अंदर रहेगा। तो बैंक के लिए ये भी अच्छी बात निकल के आ जाती है। आइए, वैसे बैंक के पास कुछ वो नहीं है चार्ट में कि हम लोग चार्ट से भी कुछ आपको अच्छा जानने को मिले, पर एक चीज़ है जो कि बहुत इंटरेस्टिंग लगी है तो मैं वो आपको बता देता हूँ। ओनली फॉर Long Term के लिए है। देखिए मंथली बेसिस पे मैंने चार्ट ओपन कर रखा है। इसमें जो शेयर की सेलिंग वॉल्यूम आई है वो जैसे मैंने सर्कल लगा रखा है स्काई ब्लू कलर से, वो बहुत ही ज़्यादा हुआ है। तो इससे ये पता लगता है कि जो पहले के लोग, मतलब जो काफ़ी लोगों ने लॉस में इसको बुक करके बाहर आ गए हैं। तो इसकी वजह से अब देखिए नए लोगों को ज़रूर से मौका मिलेगा शेयर में। अब जो पहले, अब जो 2014 से थे वो तो अभी भी चल रहे हैं, बट जिन्होंने ये देखिए 200 से ऊपर के थे उन सभी ने लगभग इसमें आ, सेल मार ही दिया है। तो इसकी वजह से क्योंकि नंबर ऑफ जो मैंने आपको शेयर होल्डर्स बताया है वो इस टाइम के पीरियड से तो इंक्रीज हुए हैं, बट ओवरऑल देखा जाए तो इसमें काफ़ी ज़्यादा बहुत तगड़ी गिरावट आई है 2000 से 19 से लेके अभी तक। तो इस हिसाब से अगर आप अभी इन्वेस्ट करते हैं, अभी देखिए 10,000 आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपको फ्यूचर में ये 100 के पार 2019 तक जैसा इन्होंने बताया है, 2023 तक अगर जैसा इन्होंने बताया है वो वर्क करता है, जैसा इन्होंने रिकंस्ट्रक्शन किया है अपने प्लान के लिए कि हम लोग कैसे इनकम ग्रोथ करेंगे, तो वो अगर वर्क कर जाता है तो इस तरीके से ये आपको 100 पार भी दिखाई देगा 2023 तक आते तक। Thanks guys for watching this video. अगर आपका इस शेयर से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट में जरूर मेंशन करिएगा।